So hey guys, welcome back, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में।
तो गाइस पोकेमॉन वर्ल्ड में अभी तक आठ लीग्स दिखाई जा चुकी है, जो कि है Indigo League, Orange League, Johto League, Hoenn League, Sinnoh League, Unova League, Kalos League और Alola लीग। हर एक लीग में ऐश का परफॉर्मेंस अलग होता है और कुछ नए राइवल्स को इंट्रोड्यूस करवाया जाता है और कुछ लीग्स काफी अच्छी होती है, वहीं पे कुछ लीग्स काफी बेकार होती है। तो आज हम हर एक लीग को कंपेयर करने वाले एंड रैंक करने वाले from worst to the best, और ये भी जानेंगे कि अब तक की बेस्ट लीग कौन सी थी। तो पूरी रैंकिंग जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना भी मत भूलना। तो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's get started. Well ranking करने से पहले हम हर एक लीग के बारे में अच्छे से जानेंगे एंड उसी बेसिस पे हम उनको रैंक करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सबसे पहली लीग यानी कि इंडिगो लीग के साथ। तो इंडिगो लीग में जो कुछ भी दिखाया गया था वो सब हमारे लिए नया था, जिस वजह से काफी इंटरेस्टिंग लीग थी देखने के लिए। और पर्सनली इस लीग के अंदर मुझे सिर्फ और सिर्फ दो ही बैटल्स पसंद थी, जो कि थी ऐश वर्सेस जेनेट और Ash versus Mandy. Ash versus Janet की बैटल काफी इंटेंस थी और मुझे काफी ज्यादा पसंद आई थी, जहाँ पर जेनेट ने काफी सारे स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन्स का यूज किया था, स्पेशली उसका बेल स्प्राउट। और ऐश वर्सेस मैंडी भले ही अच्छी बैटल थी, बट वहां पे भी ऐश ने अपने क्रैबी को यूज किया था, जिसने एक भी बैटल नहीं की थी इससे पहले। बट क्रैबी इवॉल्व होने के बाद ऐश को बचा लेता है एंड वो मैच को वो अकेले स्वीप कर देता है। और ये देखने में काफी अच्छी बैटल थी, बट ऐश ने यहाँ पे बहुत बड़ा रिस्क लिया था क्रैबी को यूज करके। और इसके अलावा ऐश वर्सेस रिची में रिची के सारे पोकेमॉन्स बहुत ज्यादा वीक थे और इतने वीक पोकेमॉन्स लीग में कोई भी नहीं लेके आता है। और इस बैटल में जब रिची का बटरफ्री ऐश के स्क्वाडल के ऊपर स्लीप पाउडर यूज करके उसको सुला देता है तो रेफरी उसको हारा हुआ बता देता है। पर पोकेमॉन रूल्स के हिसाब से जब भी कोई पोकेमॉन बैटल के बीच में सो जाता है तो उसको हारा हुआ नहीं माना जाता जब तक वो फेंट ना हो। और हमने ये Alola लीग में देखा भी था जब ऐश का राउलेट सो जाता है। और इसके बाद ऐश अपने चारिज़ार्ड को भेजता है, जो कि रिची के कुछ पोकेमॉन्स को काफी इजीली हरा देता है। पर बाद में वो ऐश की बात नहीं मानता, जिस वजह से रिची इस मैच का विनर बन जाता है। और इस लीग में ऐश ने अपने मेन राइवल यानी कि गैरी के साथ बैटल भी नहीं की थी। और ऐश का बिहेवियर भी यहाँ पे काफी चाइल्डिश टाइप का था, तो वहाँ इंडिगो लीग उतनी अच्छी लीग भी नहीं थी। और कैंटो लीग में ऐश टॉप सिक्सटीन में रैंक किया था। अब जो नेक्स्ट लीग है वो है ऑरेंज लीग। ऑरेंज लीग में सिर्फ और सिर्फ एक ही बैटल थी, जो कि थी ऐश वर्सेस ड्रेक की। पूरी बैटल में ऐश आगे चल रहा था, बट जब ड्रेक ने अपने ड्रैगनाइट को सेंड किया तो उसने ऐश के तीन पोकेमॉन को अकेले नॉकआउट कर दिया था, जो कि था टॉरस, स्क्वाटल और यहाँ तक कि ऐश का चारिज़ार्ड। और इसके बाद ऐश अपने पिकाचू को भेजता है, जिसने पहले ही डैमेज ले रखा था। और किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐश का पिकाचू ड्रैगनाइट को हरा लेगा, बट एट लास्ट ऐश अपने स्ट्रैटेजी का यूज करके ड्रैगनाइट को हरा ही देता है। और डेफिनेटली ये पोकेमॉन की हिस्ट्री में अब तक ये one of the best battle थी।
अब जो थर्ड लीग थी वो थी जोटो लीग। जोटो लीग में सच में काफी सारी इंटेंस और ऑसम बैटल्स देखने को मिली थी, जैसे कि ash vs Gary, ये परफेक्ट एंडिंग थी ऐश और गैरी के राइवलरी की। ये बैटल सिक्स ऑन सिक्स होती है जहाँ पे गैरी ने ऐश के पांच पोकेमोन को हरा दिया था एंड उसके पास अभी भी तीन पोकेमोन बचे थे और गैरी इतना स्ट्रॉन्ग था कि हम में से किसी ने भी नहीं सोचा होगा कि ऐश इस बैटल को जीत भी पाएगा। पर एट लास्ट चारिज़ार्ड लास्ट में आके गैरी की आधी टीम यानी कि सीजोर, गोलम और यहाँ तक कि गैरी का स्ट्रॉन्गेस्ट पोकेमोन ब्लास्टोइस को भी हरा देता है और इसी के साथ ये मैच ऐश जीत जाता है और ये अभी भी पोकेमोन वर्ल्ड की one of the best battle मानी जाती है। और इसके बाद ऐश वर्सेस हैरिसन बैटल होती है जहां पे भले ही ऐश हार गया हो बट ये भी एक काफी कमाल की बैटल थी और इस लीग में ऐश के पास काफी सारे अच्छे पोकेमोन भी थे और जोटो लीग पे ऐश टॉप एट तक आया था। अब जो नेक्स्ट लीग आती है वो है होइन लीग। होइन लीग मुझे उतनी खास नहीं लगी थी क्योंकि यहाँ पे ऐश का कोई भी मेन राइवल नहीं था, बट इसका मतलब ये नहीं था कि ये लीग बोरिंग थी। यहाँ पे हमें डबल बैटल भी देखने को मिली थी जो कि किसी और लीग में नहीं देखने को मिली। और यहाँ पे ऐश की जो बेस्ट बैटल्स थी वो थी मॉरिसन और टाइसन के साथ। सबसे पहले बात करें ऐश वर्सेस मॉरिसन की, तो मॉरिसन अपने फ्रेंड के साथ बैटल नहीं करना चाहता था जिस वजह से वो ऑलमोस्ट डिस्क्वालीफाइड हो गया था। और लास्ट में ऐश मॉरिसन को मोटिवेट करता है बट फिर भी ऐश इस बैटल को जीत जाता है। और फिर ऐश वर्सेस टाइसन में ऐश टाइसन के म्याउथ से हार जाता है जो कि काफी डिसअपॉइंटिंग मोमेंट और बैटल थी। और फाइनली बात करें इस लीग के ऐश के रैंकिंग की, तो यहाँ पे ऐश टॉप एट तक आया था। अब जो नेक्स्ट लीग आती है वो है सिनो लीग। सिनो लीग में ऐश काफी ज्यादा मैच्योर हो गया था और उसने अपने ओल्ड पोकेमोन का भी यूज किया था जिनको उसने इस लीग के अलावा किसी और लीग में यूज नहीं किया था और उसने अपने सिनो टीम को आगे के बैटल्स में यूज किया था ताकि वो अच्छा परफॉर्म कर पाए। ये लीग स्टार्ट होती है ऐश वर्सेस नैंडो और ऐश वर्सेस कॉन्वे के साथ, जहां पे ऐश इन दोनों के साथ थ्री ऑन थ्री बैटल करता है और ये दोनों बैटल सच में काफी अच्छी थी। और फिर हमें पॉल और बैरी की बैटल देखने को मिलती है जहां पे पॉल इजीली बैरी को हरा देता है और इसी से हमें पता चलता है कि ऐश के लिए पॉल को हराना कितना टफ होगा। और फिर फाइनली ash vs Paul की बैटल होती है जो कि अब तक की पोकेमोन एनिमे की बेस्ट बैटल है मेरे ओपिनियन में। लाइक इस बैटल में बहुत कुछ था, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऐश स्ट्रेटेजी यूज नहीं कर रहा था बल्कि पॉल भी अपने स्ट्रेटेजीज को यूज कर रहा था और पूरे मैच में पॉल ने एक तरह से ऐश को डोमिनेट किया था। बट फिर आता है ऐश का इन्फर्नेप जिसने सिंगल हैंडेडली इस मैच को ऐश को जिता दिया था, जहां पे उसने सबसे पहले एग्रॉन और शेडनिंजा को हराया एंड फिर इलेक्टिवायर को हरा के ऐश को ये मैच जिता दिया। और इन्फर्नेप की ब्लेज एबिलिटी तो नेक्स्ट लेवल की थी जिस वजह से वो इलेक्टिवायर को हरा पाया था। और ये परफेक्ट एंडिंग थी इलेक्टिवायर और इन्फर्नेप के राइवलरी की, जहां पे सबसे पहले चिमचार हारता रहता था बट इस बार उसने इलेक्टिवायर को हरा दिया था। और जब हमें लग रहा होता है कि ऐश अब इतना स्ट्रॉन्ग बन चुका है कि वो चैंपियन बन जाएगा, तभी लेजेंडरी पोकेमोन लेकर टोबियास आ जाता है और सिर्फ अपने दो पोकेमोन का यूज करके ऐश को हरा देता है। बट ये बैटल भी अपने आप में काफी यूनिक थी और सिनो में ऐश का परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा था, वो टॉप फोर तक आ गया था। अब नेक्स्ट आती है यूनोवा लीग। यहाँ पे ऐश ने अपने पोकेमोन को फुली इवॉल्व भी नहीं किया था और काफी बेकार परफॉर्म किया था।
यहाँ पे ऐश की सबसे पहली बैटल ही उसके राइवल यानी कि ट्रिप के साथ होती है, जो कि वन ऑन वन बैटल होती है, जहाँ पे ट्रिप अपने सर्पीरियर को भेजता है एंड ऐश अपने पिकाचू को भेजता है। और जहाँ पे ऐश का पिकाचू पहले स्नाइवी से हार गया था, वहीं पे इस बार वो सर्पीरियर को हरा देता है। और फिर यहाँ पे और भी कुछ बैटल्स होती है, जैसे कि बियांका वर्सेस कैमरॉन या फिर ऐश वर्सेस स्टीफान, जो कि डिसेंट बैटल्स थी। बट एट लास्ट जो मेन बैटल होती है वो होती है ऐश वर्सेस कैमरॉन की, जहाँ पे ऐश एक ऐसे ट्रेनर से हार जाता है जिसने छह पोकेमोन के बजाय पांच पोकेमोन लाए होते हैं और उसको इतना भी पता नहीं होता कि पोकेमोन लीग में पार्टिसिपेट करने के लिए आठ बैजेस की जरूरत होती है। इस लीग में भले ही ऐश ने ज्यादा पोकेमोन्स को पकड़ा बट उसके तीनों पोकेमोन ने अच्छा परफॉर्म किया था, जो कि थे पिगनाइट, स्नाइवी और क्रोकोडाइल। और यूनोवा लीग में ऐश की रैंकिंग टॉप एट ट्रेनर में थी। अब जो नेक्स्ट लीग आती है वो है कैलोस लीग। कैलोस रीजन एक काफी अच्छा रीजन था, बट यहाँ पे पोकेमोन लीग के ऊपर उतना फोकस नहीं किया गया था, क्योंकि यहाँ पे हमें ऐश की दो ही प्रॉपर बैटल्स देखने को मिली थी, जो कि थी ऐश वर्सेस अलान और ऐश वर्सेस सॉवियर। और भले ही यहाँ पे दो ही बैटल्स दिखाई गई हो, बट ये दोनों बैटल्स पोकेमोन एनिमे की अब तक की one of the best battles थी, जहाँ पे सबसे पहले ऐश सॉवियर को हरा देता है एंड ये बैटल भी मेरी कुछ फेवरेट बैटल्स में से एक है। अब नेक्स्ट आती है ऐश वर्सेस अलान। ये बैटल बिल्कुल कमाल की थी, जहाँ पे एक टक्कर के बैटल के बाद ऐश हार गया था, बट यहाँ पे दोनों ही साइड्स के पास सुपर स्ट्रॉन्ग और फुली इवॉल्व पोकेमॉन्स थे। बट इसके अलावा कैलोस लीग में ऐश के बैटल्स के ऊपर उतना फोकस नहीं किया गया था। और ये सबसे पहली लीग थी जहाँ पे ऐश ने फाइनल्स खेला था एंड ये टॉप टू ट्रेनर में से एक था, यानी कि रनर अप था। अब जो नेक्स्ट और लास्ट लीग आती है वो है Alola लीग। इस लीग के अंदर सिर्फ और सिर्फ ऐश की नहीं बल्कि बाकी कैरेक्टर्स की भी काफी सारी ऑसम बैटल्स थी। पर इस लीग की जो टॉप बैटल्स थी वो थी ऐश वर्सेस गुजमा और ऐश वर्सेस ग्लेडियन। गुजमा एक अनडिफीटेड ट्रेनर था, यानी कि ऐश से हारने से पहले वो इसके पहले कभी भी नहीं हारा था और हारने के बाद उसको रियलाइज हुआ कि वो स्ट्रॉन्गेस्ट ट्रेनर नहीं है और वो और ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनने चला गया। और फिर ऐश वर्सेस ग्लेडियन, इस बैटल में सिर्फ और सिर्फ एक ही कमी थी, जो कि थी ये बैटल सिक्स ऑन सिक्स नहीं थी। उसके अलावा ये बैटल बिल्कुल परफेक्ट थी और इसी मैच के बाद ऐश चैंपियन बना था, जहां पे ऐश के डस्क लाइकन रॉक ने ग्लेडियन के मिडनाइट लाइकन रॉक को हरा दिया था। बट ये भी इस लीग की बेस्ट बैटल नहीं थी। इसके बाद ऐश वर्सेस कुकुई की बैटल भी होती है। वेल, अब आप लोगों ने सारे लीग्स के बारे में अच्छे से जान लिया, तो अब वक्त आता है रैंकिंग का। बट उससे पहले बता दूं कि ये रैंकिंग मेरे ओपिनियन से है। अगर आपको मेरा ओपिनियन पसंद नहीं आता या फिर रैंकिंग पसंद नहीं आती तो आप लोग अपनी रैंकिंग कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और हाँ, ऑफेंड होने की जरूरत नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं नंबर एट के साथ। नंबर एट पे आता है कैंटो लीग। इस लीग में काफी वीक ट्रेनर्स आए थे। और नंबर सेवन पे आता है यूनोवा लीग और नंबर सिक्स पे ऑरेंज लीग। हाँ, यहाँ पे ऐश वर्सेस ड्रेक की बैटल कमाल की थी, बट एक ही बैटल काफी नहीं है इसको ऊपर रैंक करवाने के लिए। नंबर फाइव होइन लीग। ये लीग इंटरेस्टिंग तो थी, बट यहाँ पे ऐश का कोई भी मेन राइवल नहीं था। और नंबर फोर पे आती है जोटो लीग। जोटो लीग बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग थी। यहाँ पे ash vs Gary और ऐश वर्सेस हैरिसन जैसी बैटल्स थी और ये अब तक की one of the best leagues थी। नंबर थ्री की बात करें तो नंबर थ्री पे आती है कैलोस लीग। अब इस बात से काफी लोग डिसएग्री करेंगे, बट कैलोस लीग में सिर्फ और सिर्फ दो ही बैटल्स थी, मतलब ऑरेंज लीग से सिर्फ एक बैटल ज्यादा। और इस रीजन में लीग के ऊपर उतना फोकस नहीं किया गया था, तो लीग के अकॉर्डिंग ये नंबर थ्री के लिए परफेक्ट है। और नंबर टू पे आती है Sinnoh league. No doubt Sinnoh league अब तक की one of the best league थी।
यहाँ पे हमें काफी सारी ऐसी चीजें देखने को मिली थी जो कि हमने एक्सपेक्ट नहीं की थी। और finally number one Alola league. यहाँ पे हमें काफी सारी ऑसम बैटल्स देखने को मिली थी, जैसे कि ऐश वर्सेस गुजमा या फिर ऐश वर्सेस gladion. और यहाँ पे ऐश चैंपियन भी बना था और इस लीग में उसने एक मिथिकल पोकेमॉन का भी यूज किया था। तो हाँ, मेरे ओपिनियन में ये अब तक की बेस्ट लीग थी। वेल, तो गाइस ये था मेरा ओपिनियन। अगर आपको मेरा ओपिनियन पसंद नहीं आया तो ऑफेंड होने की जरूरत नहीं है, कमेंट बॉक्स में आप लोग अपनी रैंकिंग बता सकते हो। एंड वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। एंड हाँ, दोबारा मिलेंगे एक और ऐसी ऑसम वीडियो के साथ। Until then peace out.